आज की यह वीडियो BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, जिनको आने वाले दिनों में हिंदी की परीक्षा देनी है। कल या परसों या फिर आपके आने वाले दिनों में हिंदी मेजर या फिर माइनर सब्जेक्ट की परीक्षा है। हिंदी मान लीजिए आपका मेजर है तब भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, यदि आपका हिंदी सब्जेक्ट माइनर में पेपर होने वाला है तब भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण। कुल मिला के major minor हिंदी है और इसमें जितने भी प्रश्न हैं वो सारे के सारे एमसीक्यू टाइप के यानी कि ऑब्जेक्टिव हैं। और जिन भी छात्रों की परीक्षा एमसीक्यू बेस पे होने वाली उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपका अपना ही चैनल success2u है, जो कि आपको हमेशा एग्जाम की प्रिपरेशन से लेकर हर मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का कि भैया आदिकाल को आदिकाल किसने कहा? आदिकाल नाम तो आपने सुना होगा, बहुत पहले से सुनते आ रहे हैं, ठीक है। तो आदिकाल को आदिकाल का जो नाम है ये किसने दिया, कौन से कवि ने दिया है, किस लोगों ने दिया, उनके बारे में आपको बताना। तो यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग ऑप्शन हैं, लेकिन इसका सही उत्तर हो जाएगा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने आदिकाल को आदिकाल का नाम दिया है, जो कि बहुत ही पॉपुलर, परीक्षा में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल किसने कहा है? अगर आपकी परीक्षा मान लीजिए लिखित होने वाली है तब भी ये प्रश्न आएगा कि भैया भक्ति काल को हिंदी का स्वर्ण काल क्यों कहा जाता है, स्पष्ट कीजिए। और ये आपके ऑब्जेक्टिव में भी पूछा गया कि भैया हिंदी काल, ठीक है, भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल किसने कहा है, कौन से लोगों ने कहा है। तो चलिए यहाँ पर कई सारे ऑप्शन हैं, तो सही उत्तर आपको बताना रहेगा। तो भक्ति काल को हिंदी साहित्य का जो स्वर्ण काल है, ठीक है, या फिर स्वर्ण युग है, वो कहा है, ठीक है, जॉर्ज ग्रियर्सन ने, जो कि एक प्रमुख विद्वान और कवि भी हैं, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही पॉपुलर है कि भैया रीत काल जो है, रीत काल को कलाकाल किसने कहा है? रीत काल को बहुत सारे कवियों ने कलाकाल के नाम से भी संबोधित किया है, तो वो कौन से कवि है जिन्होंने रीत काल को कलाकाल कहा है? तो उनका नाम है, याद रखेंगे, रमा शंकर शुक्ल, जिनको रसाल की उपाधि भी है, ठीक है। तो ये सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बहुत हो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि छायावाद पुस्तक के लेखक कौन है? एक रचना है, एक लेखक, मतलब कि एक, मतलब कि मान लीजिए कह सकते हैं रचना कह सकते हैं, आप कविता कह सकते हैं, या फिर ठीक है, कोई भी मान लीजिए कि एक तरीके से कृति कह सकते हैं। तो इसके जो रचनाकार मतलब छायावादी पुस्तक के लेखक जो हैं उनका नाम है डॉक्टर नामवर सिंह, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला कह रहा है कि निर्गुण काव्य धारा के सर्वश्रेष्ठ कवि का क्या नाम, मतलब कि निर्गुण काव्य धारा के सबसे प्रमुख और सबसे उच्च सर्वश्रेष्ठ कवि कौन है इन ऑप्शनों में से? तो सही उत्तर हो जाएगा option number D, Kabir Das ji हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे, निर्गुण काव्य धारा के प्रमुख और सर्वश्रेष्ठ कवि कबीरदास जी हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि संत काव्य धारा के कवि के नाम बताना, यानी कि संत काव्य धारा है, ठीक है, तो इस धारा के कवि कौन से इन ऑप्शनों में से? तो सही उत्तर हो जाएगा option number C, Kabir Das ji संत काव्य धारा के कवि हैं, ठीक है, और ये निर्गुण काव्य धारा के भी हैं और संत काव्य धारा के भी हैं, याद रखेंगे। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि संत काव्य का प्रधान रस कौन सा है, यानी कि जो संत काव्य है इसका जो प्रधान इसमें जो यो मतलब कि संत काव्य जो था धारा, तो इसमें सबसे जो पॉपुलर और प्रधान रस कौन सा था, ठीक है, जिसमें सबसे ज़्यादा रचनाएं रची जाती थी, जिसको ज़्यादा यूज किया जाता था, प्रयोग किया जाता था। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शांत रस का, ठीक है। अगला है कि हिंदी कविता में किस तरह का रहस्यवाद मिलता है? तो हिंदी कविता में, ठीक है, ज्ञानात्मक यानी ज्ञान भी मिलता है और ठीक है प्रेमात्मक यानी कि प्रेम भी मिलता है, यानी कि दोनों सही हो जाएंगे, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा सी नंबर। ए भी सही है, बी भी सही है, इसलिए सही उत्तर सी नंबर हो जाएगा, ठीक, क्योंकि ये दोनों हो जाएंगे, ठीक है, ज्ञान भी मिलता है और प्रेम भी मिलता है। अगला प्रश्न भैया कह रहा कि भक्तकालीन धारा के प्रेम मार्गी शाखा के, ठीक है, अग्रगण्य तथा प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं, कौन माना जाता है बताइए। चलिए कमेंट सेक्शन में आपसे बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, सही उत्तर बताइए आप सभी, ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ठीक है, पत्नी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, जायसी माने जाते हैं, ठीक है, जायसी जो कि प्रमुख कवि हैं, प्रतिनिधि कवि के ए, माने जाते हैं, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, सही उत्तर डी हो जाएगा, जायसी जी, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के समस्त कि सूफी साधना में ईश्वर की कल्पना किस रूप में की गई है? सूफी साधना जो है उसमें ईश्वर की जो कल्पना है, ठीक है, वो किस रूप में की गई? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, पत्नी रूप में की गई है। अगला है कि सूफी, ठीक है, प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा का प्रमुख रस क्या है? ठीक है, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है कि जो ठीक है, सूफी प्रेमाख्यानक जो काव्य रचनाएं हैं, ठीक है, उनमें कौन सा रस मिलता है, ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उसमें मिलता है श्रृंगार रस, ठीक है, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग किस काल को कहा जाता है? तो ये भी आप लोग जानते हैं अच्छे से, फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, सही उत्तर हो जाएगा, बताइए कमेंट सेक्शन में, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए। चलिए उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, भक्ति काल को स्वर्ण युग कहा गया है, ठीक है। अगला है कि पुष्टि मार्ग की स्थापना किसने किया था? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वल्लभाचार्य, ठीक है। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन है वो सारे के सारे बहुत ही महत्वपूर्ण, ये सारे प्रश्न कहीं ना कहीं पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हैं और आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण और हिंदी साहित्य में प्रथम नंबर पे टॉप लेवल के सारे क्वेश्चन हैं। भाई मैं गारंटी नहीं लूँगा कि देखिए जिस बात की गारंटी होती है उस बात की गारंटी लेते हैं, ठीक है, ये मैं गारंटी नहीं लूँगा कि सारे के सारे इसी में से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, इस बात को ध्यान, ओके, जिसमें गारंटी वाला होता है उसमें हम गारंटी ले लेते हैं, लेकिन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, अगर आप वीडियो को एंड तक देखेंगे लास्ट तक तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया विद्यापति जो कि प्रमुख कवि हैं, इनका निधन समय बताइए, यानी कि कब इनका मृत्यु हुई थी विद्यापति प्रमुख कवि की, ठीक है, याद रखेंगे काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा 1450 में इनका निधन हुआ था। अगला प्रश्न है कि विद्यापति की पदावली किस भाषा में लिखी गई है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का, ठीक है, मैथिली भाषा में लिखी गई, याद रखेंगे, ठीक है।
अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है कि डॉक्टर बाबू राम सक्सेना के अनुसार, ठीक है, कीर्तलता का रचना काल क्या है, ठीक है। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन फिर भी क्वेश्चन है तो आपको बता दे रहे हैं, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, तेरह सौ अस्सी में, ठीक है, इसका रचना काल यानी कि तेरह सौ अस्सी में रचना लिखी गई है। अगला प्रश्न है कि विद्यापति को किन्हीं, सॉरी, विद्यापति को हिंदी का सर्वप्रथम गीत काव्य लेखक किसने कहा है, ठीक है, गीत काव्य जो कि सबसे पहले ए, किस कवि ने कहा है कि भैया विद्यापति जी सर्वप्रथम गीत काव्य के लेखक हैं, ठीक है, काव्य के लेखक हैं। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, डॉक्टर शिव प्रसाद सिंह। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया किस कवि को मैथिल कोकिल कहा जाता है, ठीक है, तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, ठीक है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, विद्यापति को, ठीक है, मैथिल कोकिल की उपाधि दी गई है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि भैया देसिल बायना सब जन मिठ्ठा किसका कथन है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ, विद्यापति जी का है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि विद्यापति किस राजा के दरबार में, मतलब विद्यापति किस राजा के दरबार में थे, ठीक है, तो इन ऑप्शनों में से सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ, ठीक है, क्योंकि ये जो विद्यापति जी थे ये राजा शिव सिंह के यहाँ फिर गए थे, पदम सिंह के भी यहाँ गए थे, भैरव सिंह के भी यहाँ गए थे, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि गोरखनाथ के गुरु कौन थे, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए याद रखेंगे। चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं, लेकिन आप लोग वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हम आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं, वीडियो को स्किप करके मत जाइएगा, ठीक है, नहीं तो आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मत्स्येंद्र, ठीक है, मत्स्येंद्र नाथ, ठीक है, गोरखनाथ के गुरु थे, ठीक है, गोरखनाथ के गुरु मत्स्येंद्र नाथ जी थे। अगला प्रश्न है गोरखनाथ के योग दर्शन में किसको प्रमुख माना गया है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर माना गया है चित्त वृत्ति के निरोध को, ठीक है। अगला है कि नाथों की संख्या कितनी मानी गई है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार रिपीटेड क्वेश्चन, तो याद रखेंगे, ठीक है। नाथों की जो संख्या मानी गई वो मानी गई है नौ, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है गोरखनाथ के ग्रंथों का संकलन किस नाम से प्राप्त होता है, ठीक है, तो ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का, ठीक है, गोरखवाणी के नाम से, ठीक है, इसका संकलन प्राप्त है, ठीक है। अगला प्रश्न है गोरखनाथ किस पंथ के प्रवर्तक थे, इन ऑप्शनों में से बहुत ही हाई लेवल का, बहुत ही टॉप लेवल का, परीक्षा में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो गोरखनाथ पंथ, ठीक है, के प्रवर्तक थे और उसका नाम है नाथ पंथ के, ठीक है, गोरखनाथ जी नाथ पंथ के प्रवर्तक थे। अगला है कि गोरखनाथ को क्या कहा जाता है, तो गोरखनाथ को, ठीक है, गोर, ठीक है, गोर छप छपा कहा जाता है, गोर छपा के नाम से इनको भी, मतलब गोर छपा भी कहा गया है, ठीक है, याद रखें गोरखनाथ को। अगला है कि सिद्धों की संख्या कितनी मानी गई है, ठीक है, तो गोरखनाथ के अनुसार सिद्धों की जो संख्या है वो मानी गई है चौरासी, याद रखेंगे, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अगला प्रश्न है कि अमीर खुसरो का जन्म कब हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो याद जरूर रखेंगे आप सभी के लिए एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए कमेंट सेक्शन में जिन छात्रों को मालूम बेशक बता सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो इनका सही मतलब कि इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का, ठीक है। बारह सौ तिरपन में अमीर खुसरो का जन्म हुआ था, ठीक है। कई बार परीक्षा में रिपीटेड है। अगला क्वेश्चन कि अमीर खुसरो के दीक्षा गुरु कौन थे, ठीक है। तो अमीर खुसरो के जो दीक्षा गुरु थे, ठीक है, उनका नाम था हजरत निजामुद्दीन औलिया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अमीर खुसरो का जो जन्म है वो कहाँ पर हुआ था? आपने सन तो जान लिया कि भैया बारह सौ तिरपन में इनका जन्म हुआ था, लेकिन इनका जन्म कहाँ पर हुआ था ये इस बात की पुष्टि आपको करनी है, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा एटा में। एटा में अलग-अलग विद्वानों के अनुसार, अलग-अलग कवि के अनुसार इनके अलग-अलग जन्म और जन्म स्थान के मतभेद हो सकते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। अमीर खुसरो के पिता का क्या नाम था? तो सिंपल सा उत्तर लिख देंगे, अमीर खुसरो का पिता का नाम था, ठीक है, सैफुद्दीन। अगला कि अमीर खुसरो को अमीर की उपाधि किसने दी थी, ठीक है, जिनको अमीर जो कहा जाने लगा, ठीक है। तो अमीर की जो उपाधि है इनको दी गई है, ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा, तभी से इनको अमीर खुसरो के नाम पे जाना जाना लगा है, ठीक है। तो इनको जो अमीर है ये इनको उपाधि मिली है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि सूर सागर में कितने पद है? भैया सूरदास जी से जुड़े क्वेश्चन है, ठीक है, टॉप, बहुत ही टॉप लेवल का प्रश्न है, याद रखेंगे कि सूर सागर में कितने पद हैं क्वेश्चन कह रहा, तो संख्या उसकी है उनचास सौ छत्तीस, यानी कि चार हज़ार नौ सौ छत्तीस सूर सागर में पद हैं। सूरदास के गुरु कौन थे? सिंपल सा उत्तर है, लेकिन महत्वपूर्ण है, वल्लभाचार्य जी हैं। सूरदास को किस रस का सम्राट कहा जाता है? तो सूरदास जी को वात्सल्य रस का सम्राट कहा जाता है, याद रखेंगे, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हम आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किए हैं, बहुत ही हाई लेवल के हैं, ठीक है। सूरदास के कितने ग्रंथ उपलब्ध हैं, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण, कई बार परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है, तीन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हिंदी साहित्य में भ्रमर गीत काव्य परंपरा का प्रवर्तन किसने किया? तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे सूरदास जी ने ही किया, ठीक है। अगला है कि आचार्य विट्ठल दास जी ने किस कवि के लिए पुष्टि मार्ग का जहाज की उपमा दी है, ठीक है, पुष्टि मार्ग का जहाज की उपमा दी है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, याद रखेंगे आप सभी के एग्जामिनेशन के लिए। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा सूरदास जी के। अगला है कि सूर के भ्रमर गीत में गोपियाँ किससे तर्क वितर्क करती हैं? तो सिंपल सा उत्तर लिख देंगे, वो उद्धव से तर्क वितर्क करती हैं, ठीक, क्योंकि उद्धव पर्चा लेकर आए थे, ठीक है, लेटर एक तरीके से, ठीक है। आयो घोष बड़ो व्यापारी में व्यापारी कौन है, ठीक है, एक पंक्ति कही गई कि आयो घोष बड़ो व्यापारी, तो ये व्यापारी कौन है आपको बताना है। तो इसमें जो व्यापारी शब्द है वो उद्धव के लिए प्रयोग किया गया है, ठीक है। अष्टछाप के कवि कौन है? तो अष्टछाप के कवि का नाम है सूरदास जी, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, याद रखेंगे। अगला अब आप क्वेश्चन देखने को मिलेंगे तुलसीदास जी से जुड़े। तो तुलसीदास किस भक्त शाखा के प्रतिनिधि कवि थे आपको बताना कमेंट सेक्शन में। चलिए, जिन छात्रों को मालूम बता सकते हैं आप लोग। सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर कौन सा, खा, राम भक्त शाखा के प्रमुख कवि हैं तुलसीदास जी, क्योंकि तुलसीदास जी की जितनी भी रचनाएं हैं वो राम भगवान पे आधारित है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि तुलसीदास जी का जन्म कब हुआ था? तो इनके जन्म के भी बहुत सारे अलग-अलग लोगों के अलग-अलग कवियों के अनुसार अलग-अलग मतभेद है, लेकिन जो ज़्यादा पुष्टि हुई है वो हुई है 1532 में इनका जन्म हुआ है, ठीक है, तुलसीदास जी का, याद रखेंगे। महात्मा रघुवर दास ने तुलसी का जन्म कहाँ माना है? एक प्रमुख कवि हैं, इनका नाम है रघुवर दास। इन्होंने तुलसीदास जी का जो जन्म है, इन्होंने कहा कि भैया इनका जो जन्म है राजापुर बांदा जिला में हुआ, ठीक है। राधा राजापुर में बांदा जिला पड़ा, ठीक है, बांदापुर में जिला है, उसी में एक राजापुर गांव पड़ता, वहीं पर हुआ है, ठीक है। और तुलसी को मानस का हंस किसने कहा है, ठीक है, यानी कि तुलसीदास जी को एक कवि हैं, ठीक है, उन्होंने कहा कि तुलसीदास जी मानस का हंस हैं, ठीक है। तो ये जो कहा गई है पंक्ति या फिर वर्ड शब्द, ये अमृतलाल नागर के द्वारा कही गई, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही पॉपुलर, जिसको आप सभी जानते हैं कि रामचरित में कितने कांड है, तो आप लोग जानते हैं, मुझे बताने की आवश्यकता ही नहीं, इतना तो आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रामचरितमानस का प्रमुख रस कौन सा है? तो रामचरितमानस में जो सबसे प्रमुख रस है इसके बारे में आपको जानना चाहिए, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, लेकिन बहुत सारे कम छात्रों और छात्रा जो मैं छात्र छात्राएं उनको मालूम होगा, ठीक है। तो इसमें भक्ति रस है, इस बात को ध्यान रखेंगे, घा नंबर सही उत्तर होगा। रामचरितमानस की भाषा कौन सी है आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में। तो रामचरितमानस की जो भाषा है, ठीक है, वो है अवधी। अगला है कि आपके पाठ्यक्रम में मानस, आपके पाठ्यक्रम में मानस का कौन सा कांड संकलित है, यानी कि रामचरितमानस का जो आप BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर हैं उसमें है अयोध्या कांड के बारे में बताया गया, BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर में याद रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कबीर जी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे भैया कि कबीर की वाणी का संग्रह किसमें था, साखी में, शब्द में, रमैनी में, किसमें था, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। बीजक में था, ठीक है, किसमें था, बीजक में। अब ये क्यों था इसके बारे में भी हम आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। कबीर की वाणी का संग्रह किसमें था, बीजक में था, क्योंकि बीजक के तीन पार्ट हैं, ठीक है। एक मान लीजिए मेन है बीजक, ठीक है, इसके तीन पार्ट हैं। पहला है साखी, शब्द, रमैनी। ये जो आपको दिख रहे हैं खा नंबर, गा नंबर, घा नंबर, ये बीजक के एक पार्ट है, इसी से इसका डिवाइडेशन यानी कि डिवाइड हुए, ठीक है। ये बीजक है, ये साखी है, शब्द है, रमैनी, इसी के तीन प्रमुख अंग हैं, ठीक है, एक तरीके से बोल सकते हैं। सही उत्तर इसलिए बीजक होगा। अगला प्रश्न है कि मस गाग, मस कागद छुयो नहीं जो पंक्ति है ये किसकी है? तो सिंपल सा आप लोगों को मालूम है कि ये किसकी है, कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए। चलिए चलिए जिन छात्रों को मालूम जरूर बताएंगे, ठीक है। कबीरदास जी की आप सभी जानते हैं, ठीक है, और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है। कबीर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? इसके भी जन्म के बहुत सारे मतभेद है, लेकिन जो ज़्यादा पुष्टि हुई वो हुई है कि इनका जन्म हुए वो तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में काशी में हुआ। कबीरदास जी के गुरु का क्या नाम था? तो सिंपल सा उत्तर लिख देंगे, कबीरदास जी के गुरु का नाम था रामानंद, ठीक है। अगला भैया प्रश्न प्रस्तुत है कि कबीर हिंदी साहित्य के किस काल के कवि थे? ये भी बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में फंस जाता है भैया। तो सिंपल सा लिखेंगे कि भक्ति काल के कवि हैं, ठीक है। कबीर की भाषा को सधुक्कड़ी कहा है, मतलब कि कबीर जी की जो भाषा उसको सधुक्कड़ी शब्द का जो यूज है वो किस कवि ने या फिर किस लेखक ने कहा है, ठीक है, इस बात को। तो उनका नाम है, याद रखेंगे, रामचंद्र शुक्ल जी, ठीक है। बहुत बार प्रश्न आ चुका है ये वाला, ठीक है। कबीर ने अपने काव्य में ए, किसे श्रेष्ठ माना है? गुरु को, पत्नी को, पुत्र को, यानी कि इनकी जो रचनाएं उसमें सबसे यानी कि सबसे पहले सबसे फर्स्ट स्टेज पे किसको रखा? तो सिंपल सा बात है कि भैया गुरु को उन्होंने रखा है, ठीक है, सबसे फर्स्ट स्टेज स्टेज पे या फिर सबसे ऊंचे स्थान पे श्रेष्ठ में, ठीक है। हिंदी भक्त काव्य की ज्ञानाश्रयी निर्गुण धारा के प्रवर्तक कौन है? हिंदी भक्ति काव्य की ज्ञानाश्रयी निर्गुण धारा के प्रवर्तक कौन है? कई बार रिपीटेड क्वेश्चन याद रखेंगे, कबीरदास जी हैं। कबीर की साधना किस प्रकार की थी? तो ये आप सभी को मालूम होना चाहिए कि कबीरदास जी की जो साधना थी वो सामाजिक थी, यानी कि समाज को राजनीति यानी कि समाज को भी साथ में लेकर चलते थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब अगला प्रश्न है कि आपके पाठ्यक्रम में पद्मावत का कौन सा खंड संकलित है, यानी कि BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर में, ठीक है, पद्मावत का कौन सा कांड जो कि महाकाव्य है, इसका कौन सा काव्य आपके फर्स्ट ईयर में मतलब फर्स्ट सेमेस्टर में आपको पढ़ना होता है, ठीक है। तो याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी इसका उत्तर बता सकते हैं, अगर आपको मालूम है तो बेशक बताएं, क्योंकि आप लोगों का ऐसे नॉलेज ही बढ़ता है, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर मान सरोदक कांड, ठीक है, यही आपके पाठ्यक्रम में है। पद्मावत किसकी रचना? तो आप सभी जानते हैं कि मलिक मोहम्मद जायसी जी की ये बहुत ही प्रमुख और टॉप लेवल की रचना है। खा नंबर सही उत्तर हो जाएगा। जायसी का पूरा नाम क्या था? तो जायसी जी का जो पूरा नाम है वो मलिक मोहम्मद जायसी है, आप सभी जानते होंगे लगभग लगभग। और ये जिनका महाकाव्य है, रचना है, जिसका नाम है पद्मावत, ये किस सन में रची गई थी, ठीक है, तो उस सन का नाम है 1540 में, ठीक है। जायफी जी के गुरु का क्या नाम था? तो जायफी जी जो थे इनके गुरु का नाम था, ठीक है, मुहिउ, ठीक है, मुहिउद्दीन, ठीक है, मुहिउद्दीन। खा नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि नागमती और रत्न रत्नसेन किस कृत्य के पात्र हैं, मतलब कौन से रचना में रत्नसेन और नागमती का वर्णन किया गया, मतलब ये जो पात्र हैं ये कौन से रचना में हैं, हमारे जो प्रमुख कवि हैं जायफी जी के कौन सी रचना में है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर पद्मावत में है, ठीक है। पद्मावत किस भाषा में लिखा गया? तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूर्वी अवधि में लिखा गया पद्मावत, याद रखेंगे। किसमें लिखा गया है? पूर्वी अवधि में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कहा मानसर चाहा सोपाई, ठीक है, कहा मानसर, सॉरी एक मिनट एक मिनट, हाँ, कहा मानसर चाहा सोपाई पारस रूप यहाँ लगी आई, ये पंक्ति किसकी है? तो सिंपल सा आप लोग उत्तर लिखेंगे, ये मलिक मोहम्मद जायसी जी की है। पद्मावत में किसकी प्रेम गाथा है? तो सिंपल सा उत्तर है, लेकिन महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे, सही उत्तर हो जाएगा रत्नसेन और पद्मावती की प्रेम गाथा का वर्णन किया गया है, याद रखेंगे, घा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि पद्मावत किस प्रकार का काव्य है? तो आप लोग जानते भी हैं और अच्छे समझते भी हैं, और पद्मावत जो है वो महाकाव्य प्रकार का काव्य है, याद रखेंगे, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि केशवदास जी का जन्म किस प्रदेश में हुआ था? तो सिंपल सा प्रश्न है और आप सभी जानते भी होंगे, नहीं जानते तो हम आपको बताने के लिए है ना। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आप लोग लिखेंगे किस प्रकार, सही उत्तर बता ले, अगर आप लोग को मालूम तो आप लोग के पास थोड़ा समय हमको दे रहे हैं, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर बताइए आप सभी, ठीक है, वेट कर रहे हैं हम। चलिए, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, मध्य प्रदेश में हुआ था, ठीक है। केशवदास किस ए, समय के कवि थे इन ऑप्शनों में से? तो केशवदास जी जो थे वो रीत काल के प्रमुख कवि थे, ठीक है, याद रखेंगे। केशवदास को कठिन काव्य का प्रेत किसने कहा है, किस कवि ने कहा है कि भैया ये कठिन काव्य के प्रेत हैं? तो उनका नाम है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है, का नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि केशव हृदयहीन कवि हैं, ये किस कवि ने कहा है? तो ये कहा है रामचंद्र शुक्ल जी ने ही। अगला प्रश्न है कि कवि प्रिया की रचना कब हुई है? कवि प्रिया की रचना जो कि हमारे केशवदास जी की प्रमुख रचना है जिसका नाम है कवि प्रिया, इसकी जो रचना है, ठीक है, वो 1601 ईस्वी में हुई है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि केशवदास का किस मुगल सम्राट से विरोध हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। तो अकबर से इनका विरोध हुआ था केशवदास जी का, ठीक है। अगला प्रश्न है कि केशव केसन अस्करी जफ आरहु ना कराही पंक्ति किसकी है? ठीक है, कराही ये जो पंक्ति है ये हमारे केशवदास जी सॉरी हाँ केशवदास जी की है, याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि भैया बिहारी जी जो हैं, ठीक है, बिहारी जी की भाषा क्या है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है, आप सभी के एग्जाम के लिए। उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का, ठीक है, परिनिष्ठित ब्रज, ठीक है। बिहारी किस काल के कवि थे? तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे, रीत काल के कवि थे। बिहारी का जन्म कब हुआ था? तो इनके भी जन्म के बहुत सारे मतभेद है, लेकिन जो ज़्यादा पुष्टि हुई वो संवत सोलह सौ बावन की हुई है, ठीक है। बिहारी जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे, जो बिहारी जी का जन्म है, ठीक है, वो ग्वालियर में हुआ था, जो कि मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं पराग नहीं मधुर मधु पंक्ति किस कवि की है? तो सिंपल सा उत्तर लिख देंगे, बिहारी जी की है, ठीक है। बिहारी के काव्य का प्रमुख रस कौन सा है, यानी कि जो रचनाएं रचते हैं बिहारी जी रचे हैं, इनकी जो रचनाएं तो उसमें कौन सा इन्होंने मुख्य रस कौन सा, मतलब ज़्यादा रस, मतलब कि किसकी पुष्टि हुई कि कौन सा रस ज़्यादा है, ठीक है, इनकी रचनाओं में, तो वो है श्रृंगार रस, ठीक है। बिहारी रत्नाकर के रचयिता कौन थे? तो सिंपल सा उत्तर लिख देंगे, बिहारी रत्नाकर के जो रचयिता हैं वो हैं जगन्नाथ दास रत्नाकर, ठीक है। अगला है कि बिहारी रत्नाकर की रचना कब हुई है? तो बिहारी रत्नाकर की जो रचना है वो हुई है 1921 में। गागर में सागर भरने का कार्य किसने किया है? तो आप लोग जानते हैं कि बिहारी जी ने किया। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ये आपकी परीक्षा लिखित वाले में भी आता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बिहारी का युवा काल बीता था, ठीक है, किस शहर में, ठीक है। तो बिहारी जी का जो युवा यानी कि जो युवा जिस वर्ष में थे, ठीक है, वो मथुरा में बीता था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही यही काल अली कली ही सो बिंधो आगे कौन हवाल, इस दोहे की रचना, ठीक है, आपको बताना है कि किस किसके लिए की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन हैं, तो ये जो है वो जय सिंह के लिए की गई थी इस पंक्ति की रचना। हमारे जो प्रमुख कवि हैं, कवि बिहारी बिहारी दास जी, ठीक है, बिहारी लाल जी, और इन्हीं के लिए जय सिंह जो राजा थे इनके लिए इन्होंने इस पंक्ति की रचना की थी, इस दोहे की रचना की थी, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि घनानंद किस प्रकार के कवि थे? तो कमेंट सेक्शन में आप सभी बता सकते हैं, ठीक है, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी, ओके। घनानंद जी रीत मुक्त कवि हैं, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है कि घनानंद किस संप्रदाय में दीक्षित थे? तो वो निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित थे, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि घनानंद किसके दरबार में मीर मुंशी थे? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है, ठीक, परीक्षा में। तो ये मीर पुन, ठीक है, मीर जो मुंशी थे ये मोहम्मद शाह रंगीले के यहाँ थे, ठीक है, उन्हीं के दरबार में। घनानंद के प्रेम की कसौटी क्या है? तो घनानंद की प्रेम की कसौटी जो है वो है विरह, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किसे प्रेम की पीर का कवि कहा जाता है? तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे, घनानंद जी को ही कहा जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। घनानंद जी की प्रेयसी का क्या नाम था? तो घनानंद जी की जो प्रेयसी थी उनका नाम था सुजान। अगला प्रश्न है कि मोहम्मद शाह ने घनानंद पर क्रोधित होकर उन्हें क्या दंड दिया था? तो उनको जो दंड दिया था, याद रखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, दरबार से, ठीक है, निष्कासन कर दिया, यानी कि दरबार से निकाल दिया था। अगला प्रश्न है कि घनानंद को किसके सैनिकों ने मार डाला? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो घनानंद को किसके सैनिकों ने मार डाला? काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो सही उत्तर हो जाएगा नादिर शाह के, ठीक है, घ नंबर।
अगला प्रश्न है कि रीतबद्ध कवियों की तुलना में घनानंद का श्रृंगार वर्णन अधिक आकर्षण है क्योंकि वह क्या है? ठीक है, क्योंकि वह स्वानुभूत एवं स्वाच्छंद हैं। ठीक है, घ नंबर से उत्तर होगा, घ नंबर। घनानंद किस काल के कवि थे? तो याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो घनानंद जी रीत काल के प्रमुख कवि थे, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म कब हुआ था? तो चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो हर भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जो जन्म है वो 1850 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, हरिश्चंद्र यानी कि भारतेंदु हरिश्चंद्र अंग्रेजी पढ़ने के लिए किसके पास जाया करते थे? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही उत्तर हो जाएगा रविंद्रनाथ के पास जाया करते थे। हरिश्चंद्र की रचनाओं के कितने संग्रह प्रकाशित हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, और सात प्रकाशित है। ठीक है, हरिश्चंद्र जी के यानी कि भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचनाओं जो हैं, मतलब कि संग्रह जो हैं रचनाओं के, वो सात प्रकाशित हैं, याद रखेंगे। अगला है कि प्रेम मल्लिका का प्रकाशन कब हुआ? प्रेम मल्लिका जो कि प्रमुख हमारे कवि हरिश्चंद्र जी की ही रचना है। ठीक है, इसका जो प्रकाशन वर्ष था वो था अट्ठारह सौ इकहत्तर, याद रखेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र उर्दू में किस नाम से कविता की रचना करते थे? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रसा के नाम पे। इसी तरह आपको और भी बहुत सारे इसमें क्वेश्चन दिए गए जो कि आपको तैयार कर लेना है। हमारे प्रमुख कवि जयशंकर प्रसाद जी से जुड़े और भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, यहाँ पर आप तैयार कर लेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे और ये पूरी पूरी पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सअप दोनों पर मिल जाएगी और बेशक आप कमेंट करके भी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछें। जय हिंद।